हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ करेले की अचार, खट्टा चटपटा बहुत ही टेस्टी अचार और जो सालों से भी ज़्यादा चलेगी। तो शुरू करते हैं इसे बनाना। करेले की अचार बनाने के लिए हमने यहाँ पे 300 ग्राम करेला ले लिया है। सबसे पहले हम इसे काट लेंगे। करेले हमने सबसे पहले अच्छे तरीके से धोकर सुखाकर ले लिया है। इसे हम पतले पतले बाइट साइज के पीसेस में काट लेंगे। यह सारे करेले हमने काट लिए। इसमें हम एक छोटी चम्मच नमक डालेंगे और इसे मिला देंगे। यह नमक मिला करके करेले को हम 15 से 20 मिनट इसे ऐसे ही रखा रहने देंगे, जिससे करेले का कड़वापन निकल जाता है। इसे रखे हुए 15 मिनट हो गए हैं। करेले से जूस बाहर निकल गया है, इसका कड़वापन निकल गया है। अब हम इन्हें अच्छे से धो लेंगे। इसे 2 बार हमने धो लिया है। यह करेला हमने वॉश कर लिया है। इसमें जो पानी है वो निचोड़ लेते हैं। यह करेले हमारे निचोड़ गए हैं। अब हमें इन्हें सुखाना है, तो इसके लिए हम एक प्लेट ले ली और उसके ऊपर यह प्लास्टिक बिछा लिया है। करेले के पीसेस को चारों तरह इन्हें एक एक करके इस तरह से फैला देंगे। अगर अच्छी धूप है बाहर तो 1 घंटे के लिए इन्हें धूप में सुखा लेंगे। अगर धूप अवेलेबल ना हो तो आप इसे पंखे के नीचे 2 घंटे के लिए सुखा लें। करेले हमने 1 घंटा इन्हें धूप में सुखा करके ले लिए हैं। हम इनको देखें, इनके अंदर पानी बिल्कुल नहीं है। अब हम इनके लिए मसाला तैयार करेंगे। हमने यहाँ पे पैन गर्म कर लिया है। 2 चम्मच सौंफ लिया है, 1 चम्मच मेथी, 1 चम्मच जीरा, 2 सूखी लाल मिर्च। इन्हें चलाते हुए हल्का सा भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच धनिया, आधा चम्मच काली मिर्च।
लास्ट में ऐड करेंगे 1 चम्मच अजवाइन। इसे भी थोड़ा रोस्ट कर लेंगे। इसमें नमी नहीं रहना चाहिए, इसीलिए हम इन्हें भूनते हैं। यह मसाले हमारे भुन गए हैं और अच्छी सी खुशबू आने लगी है। इन्हें भूनने में हमें लगा है 2 मिनट। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इन्हें एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे ताकि यह जल्दी से ठंडा हो जाए। यह 2 बड़े चम्मच पीला सरसों यह भी इसी में डाल देंगे और सारे मसाले को दरदरा पीस लेंगे। मसाले हमने दरदरी पीस लिए हैं, इन्हें हमें बारीक नहीं करना है, इसी तरीके से दरदरी ही रखना है। यह हमने लिया है कच्चा आम 200 ग्राम। इसे हम छील लेते हैं। अब हम इसे ग्रेट कर लेंगे। सारी तैयारी हो गई है। अब हम अचार बनाएंगे। इसके लिए हम 1 कप सरसों का तेल लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी, 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच हींग और साथ ही ऐड करेंगे ग्राइंड किया हुआ मसाला, स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच कलौंजी। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे यह kareli. इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम डालेंगे यह ग्रेट किया हुआ आम। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिल गई है और अचार के मसाले की बहुत ही अच्छा खुशबू आ रही है। हमारा अचार भी बन चुका है। करेले का खट्टा चटपटा अचार बन कर के तैयार है। अचार को अभी भी खा सकते हैं, लेकिन अचार का असली स्वाद हमें 3 दिन के बाद मिलेगा। इसे हम ढककर रूम में भी रख सकते हैं और अगर धूप अवेलेबल हो तो धूप में भी इन्हें 3 दिन के लिए रख दें। अचार और भी जल्दी तैयार हो जाएगा। हम चाहते हैं कि आपका भी अचार अच्छा बने, तो आप इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि अच्छी चीज़ें शेयर की जाती है।